Hello दोस्तों, welcome back to our channel. My name is SonamChauhan. तो आज की हमारी क्लास का टॉपिक है मोहनदास करमचंद गांधी। तो उनकी बायोग्राफी के बारे में डिस्कस करेंगे एंड then जो उनकी पॉलिटिकल व्यूज़ है जो कि इस पेपर को लेकर के बहुत इंपॉर्टेंट है, जो कि आप, आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से भी इंपॉर्टेंट है, उसको डिस्कस करेंगे। क्योंकि जब हम गांधी के चैप्टर की बात करते हैं तो इनसे जुड़े हुए काफ़ी सारे ऐसे फैक्ट हैं जो आपको आ, मतलब आप अपने लेवल पर पढ़ सकते हैं। देखो, हर एक थिंकर का अलग अलग पर्सपेक्टिव होता है, ठीक है, तो आप अपने लेवल पर इसको डीपली पढ़ सकते हो, बट यहाँ पे ग्रेजुएशन लेवल पर जो कि आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही यहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ने से पहले वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना एंड चैनल को सब्सक्राइब कर लेना अगर सब्सक्राइब नहीं किया है, क्योंकि अगर ऑलरेडी किया हुआ है तो मैं उनके लिए ये मैसेज नहीं देती हूँ, बल्कि मैं उनके लिए मैसेज देती हूँ जो विजिट करते हैं चैनल को, देखते हैं, उनको कंटेंट पसंद आता है, ठीक है, इन्फॉर्मेटिव लगता है, उनको हेल्प मिलती है और वो सब्सक्राइब नहीं करते हैं कि बाद में कर देंगे, उनके लिए बोल रही हूँ कि प्लीज़ सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना, क्योंकि आपका एक सब्सक्राइब हमें मोटिवेटेड फील कराता है और हमें अच्छे से अच्छा कंटेंट बनाने के लिए इंस्पिरेशन इंस्पायर करता है, ठीक है। तो चलिए, और इसकी जो पीडीएफ है वो हम शेयर करते हैं अपने Telegram चैनल पर, जा, जा करके वहाँ पर भी आप उसे ज्वाइन कर लेना है, क्योंकि हर एक जो वीडियोज़ है उनका जो पीडीएफ नोट्स है वो वहीं पर शेयर होता है वीडियो के बाद में, ठीक है। नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, या SonamChauhan पॉलिटी के नाम से जब आप सर्च करेंगे तो आपको Telegram चैनल भी मिल जाएगा। तो चलिए आप लेक्चर को स्टार्ट करते हैं। देखिए, मोहनदास करमचंद गांधी, जिन्हें विश्व में भारत के राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के रूप में भी जानते हैं, ठीक है, हम सब जानते हैं, जैसे बचपन से पढ़ते आ रहे हैं राष्ट्रपिता महात्मा गांधी। तो गांधीवाद वाद के वो प्रवर्तक थे। ये जो गांधीज्म जो आइडियोलॉजी है, सो बेसिकली वो गांधी ने ही इसको क्रिएट किया था, ठीक है, एक आइडियोलॉजी है। अब ये कैसी है आगे बात करेंगे। तो गांधीवाद ट्वेंटी सेंचुरीज की सबसे महत्वपूर्ण विचारधारा में से एक मानी जाती है, यानी कि एक ऐसी आइडियोलॉजी जो ट्वेंटी ट्वेंटी सेंचुरी में यानी कि बीसवीं शताब्दी शताब्दी में सबसे फेमस थी। इस विचारधारा का मुख्य आधारभूत जो सिद्धांत था, यानी कि अगर इसका बेस, इसकी थ्योरी देखें तो प्राचीन भारतीय संस्कृति में सत्य और अहिंसा का इसका सिद्धांत था, ठीक है, कि भाई जो गांधी की जो गांधीवाद है, गांधी जी का जो गांधीवाद है बेसिकली उसका जो इसकी जो आइडियोलॉजी का जो बेस माना जाता है उसको सही सत्य और अहिंसा। अब थोड़ा सा हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इनकी बायोग्राफी को लेकर के, इनके फैमिली बैकग्राउंड को लेकर के। तो गांधी जी का पूरा नाम मोहनदास गांधी था और उनके पिता का नाम करमचंद गांधी था। तो गुजराती होने की वजह से वहाँ की प्रथा के अनुसार, वहाँ के रिचुअल्स के अनुसार वे मोहनदास करमचंद गांधी के नाम से जाने जाते थे। यानी कि इस रिचुअल्स, यहाँ पे आप समझ रहे हो ना, रिचुअल्स का मतलब होता है फादर होते हैं उनके नाम के साथ बच्चे के नाम को जोड़ दिया जाता है, ठीक है। तो उसके बाद वहाँ की प्रथा के अनुसार इनका नाम पूरा प्रॉपर क्या हुआ, मोहनदास करमचंद गांधी, ठीक है। उस उनके पिता करमचंद गुजरात के पोरबंदर राज्य के दीवान थे। गांधी जी के माता का नाम पुतलीबाई था, जो एक धर्मपरायण स्त्री थी, यानी कि बहुत ही रिलीजियस वुमेन थी। पिता करमचंद के यहाँ गांधी जी का जन्म 2 अक्टूबर 1869 को हुआ था और उनकी शिक्षा दीक्षा यानी कि अगर उनकी ग्रेजुएशन की बात करें तो स्टार्ट स्टार्टिंग में प्राइमरी की जो एजुकेशन है वो गुजरात से कंप्लीट हुई एंड then last में वो इंग्लैंड में कंप्लीट हुई, यानी कि जो ग्रेजुएशन है, है ना, पोस्ट ग्रेजुएशन है, तो वो सब इंग्लैंड में हुई, जहाँ उन्होंने वकालत की उपाधि प्राप्त की।
वे एक सामान्य बुद्धि के छात्र थे, ऐसा नहीं कि भाई बहुत ही एक्सट्रीम इंटेलिजेंट थे, वो एक नॉर्मल ही स्टूडेंट रहे हैं अपने जीवन में, लेकिन माता पिता के सच्चे भक्त थे। आ, उन दोनों के चरित्र का निर्माण पर उनका गहरा प्रभाव पड़ा। ये जस्ट नॉर्मल सी बात है कि आपके पेरेंट्स की आइडियोलॉजी आप पर प्रभावित आप उससे प्रभावित ज़रूर होते हैं। 1891 में इंग्लैंड में बैरिस्टर बैरिस्टर की शिक्षा प्राप्त करने के बाद में वो भारत लौटकर उन्होंने मुंबई में भी वकालत की। पोरबंदर की एक फर्म का साउथ अफ्रीका में मुकदमा चल रहा था और उसमें उसकी पैरवी करने के लिए गांधी जी दक्षिण अफ्रीका भी गए थे। और बाकी इनके अगर हम मूवमेंट की भी बात करें, देखो मैं ये फटाफट से हम इसलिए करा रहे हैं क्योंकि ग्रेजुएशन लेवल पर है और वैसे भी ये एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से है, जो इंपॉर्टेंट है वो करा रहे हैं, क्योंकि डीपली में तो बहुत कुछ है पढ़ने के लिए, वो आप अपने इंटरेस्ट से किसी भी थिंकर को पढ़ सकते हैं। तो अगर हम यहाँ पे इनके मूवमेंट की बात करें तो 1920 में असहयोग आंदोलन, 1930 का सविनय अवज्ञा आंदोलन, 1942 का भारत छोड़ो आंदोलन जो काफ़ी फेमस है, ठीक है। बाकी इनकी रचनाओं की बात करें तो रचनाओं में उन्होंने हिंद स्वराज्य, अपनी आत्मकथा सत्य के साथ मेरे प्रयोग जो कि काफ़ी फेमस है, वर्ल्ड फेमस है, सर्वोदय सत्याग्रह, गीताबोध और उच्च स्तरीय पुस्तकों का लेखन, यंग इंडिया, नवजीवन, हरिजन जैसे जो न्यूज़पेपर हैं उनको पब्लिश किया, यानी कि उनको लिखा, ठीक है। तो अब यहाँ पे बात करेंगे हम राजनीति का आध्यात्मिकरण यानी कि स्पिरिचुअलाइजेशन ऑफ पॉलिटिक्स। तो गांधीवादी जब विचारधारा को आप पढ़ते हो तो बेसिकली इसमें जानना ये भी ज़रूरी है कि गांधी इसमें किस तरीके का पॉलिटिकल व्यूज़ हैं और किस तरीके की इसमें बातें होती हैं। तो पहला पॉइंट है गांधीवादी धर्म की अवधारणा, यानी कि ये कैसा कॉन्सेप्ट है, कैसी आइडियोलॉजी। सो गांधीवादी एक धर्मप्राण व्यक्ति थे और जैसे कि हम पहले बायोग्राफी में भी पढ़ करके आ चुके कि उनकी माताजी का मतलब धर्म से बहुत जुड़ी हुई लेडी थी, तो ये बेसिक सी बेसिक सा रीज़न है कि जिस तरीके से पेरेंट्स होते हैं उनका इफेक्ट उनके बच्चों पर डेफिनेटली पड़ता ही पड़ता है। तो गांधी जी का भी अपने माँ बाप का, अपने गांधी जी के ऊपर भी अपने माँ बाप का प्रभाव देखने को मिला। वो भी बहुत ज़्यादा धर्मपरायण व्यक्ति रहे हैं। वो अपने जीवन चर्या के लिए, अपनी लाइफ स्टाइल के लिए धर्म को एक प्रेरक शक्ति मानते हैं, एक इंस्पिरेशन मानते हैं। गांधी जी ऐसे व्यापक और उदार धर्म को मनुष्य और उसके समाज के लिए मुख्य आधार मानते हैं, यानी कि उन्होंने जो बेस माना है, सो बेसिकली उन्होंने रिलीजन्स को बेस माना है। और इसके बाद सेकंड पॉइंट है धर्म और राजनीति अन्योन्याश्रित, यानी कि एक दूसरे पर आश्रित धर्म और राजनीति एक दूसरे से रिलेट करती है, एक दूसरे पर आश्रित होती है। उनका एक स्टेटमेंट है कि समाज से धर्म का उन्मूलन करने का प्रयास कभी सफल नहीं हो सकता और यदि सफल होता है तो समाज का विनाश हो जाएगा। यानी कि धर्म के साथ राजनीति जुड़ी हुई है, समाज के साथ धर्म जुड़ा हुआ है, तो हम इसको अलग-अलग तरीके से डिफाइन नहीं कर सकते, यानी कि समाज से धर्म जुड़ा हुआ है, अगर अलग करेंगे तो कहीं ना कहीं स्पॉइल हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट है गांधी जी और ईश्वर। तो गांधी जी एक महान आस्तिक थे। आस्तिक नास्तिक हम सभी जानते हैं। आस्तिक जो भगवान में बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं, भगवान की जो एक्टिविटी होती है उनमें बहुत ज़्यादा बिलीव करते हैं। Then जो नास्तिक होते हैं सो बेसिकली वो भगवान की कोई भी एक्टिविटी, गॉड की कोई भी एक्टिविटी को वो एक्सेप्ट नहीं करते और हर चीज़ मतलब साइंटिफिक तरीके से बहुत ज़्यादा रिलेट करते हैं, हर चीज़ के पीछे रीज़न निकालते हैं। बट हम यहाँ पे कह सकते हैं, अगर मेरे पॉइंट ऑफ व्यू से कि हर एक इंसान के अंदर ना मतलब वो प्रॉपर रूप से हंड्रेड परसेंट हंड्रेड परसेंट श्योरिटी कि वो पूरा प्रॉपर नास्तिक नहीं हो सकता, क्योंकि जब कुछ ना कुछ ऐसी सिचुएशन आती है तो वो कहीं ना कहीं भगवान को याद जरूर करता है, ठीक है। तो यहाँ पर जो गांधी जी वो महानास्तिक थे, उनका ईश्वर के अस्तित्व में बहुत ही ज़्यादा विश्वास था, अटल विश्वास था। और ये जो अटल ईश्वरीय आस्था है वो उनके धार्मिक संस्कारों के कारण ही थी, जो उन्हें बचपन से ही एक मतलब प्राप्त हुई अपने जो उनका घर का एनवायरनमेंट था, ठीक है। जैसे उनकी माता धर्मपरायण थी, मतलब बहुत ही डीपली धर्मपरायण थी। नेक्स्ट पॉइंट है गांधी जी और सत्य। सत्य गांधीवादी जीवन दर्शन की आत्मा है, उनके चारों तरफ ही उसका ताना बाना बुना हुआ है, यानी कि उसका स्ट्रक्चर्स क्रिएट किया गया है। और उन्होंने सत्य यानी कि जो ट्रुथ है उसको कोई दार्शनिक व्याख्या नहीं की है, बल्कि सत्य के नाम पर एक प्रैक्टिकली लाइफ को उन्होंने वहाँ पर मतलब एक्सपीरियंस किया है, उस, उस चीज़ को अनुभव किया है। फिर नेक्स्ट पॉइंट आता है गांधी जी और अहिंसा। देखो गांधी जी के बारे में पढ़ते हैं, बहुत सारे ऐसे थिंकर जो अहिंसा को मतलब सबसे ऊपर मानते हैं, प्रायोरिटी पर मानते हैं कि हम सबसे पहले जो नॉन वायलेंस एक्टिविटी है उसको प्रायोरिटी पर रखेंगे। बट एज ए सिचुएशंस तो आप नॉन वायलेंट हमेशा नहीं रह सकते ना, सिचुएशंस जैसी उसकी आधार पर ही आपको रिएक्ट करना होता है। इसके बाद सत्याग्रह हम सभी जानते हैं, सत्याग्रह की शुरुआत गांधी जी ने की। तो जो सत्याग्रह का मतलब क्या होता है, कौन सत्याग्रह होता है? सत्य सत्याग्रह जो शाब्दिक करते हैं, सो बेसिकली जो उसकी जो मीनिंग्स है वो सत्य पर आग्रह करना, that means सत्य पर अटल रहना है कि जो सच है मैं सिर्फ इस पर अटल रहूँगा, इसके अलावा मैं किसी भी डायरेक्शन की ओर अपने आप को कन्वर्ट नहीं करूँगा। इसका शाब्दिक अर्थ तो स्पष्ट होता है कि एक ऐसी सिचुएशन है जिसमें व्यक्ति सत्य पर दृढ़ रहते हुए अत्याचार और अन्याय के खिलाफ खड़ा रहता है। सो बेसिकली उसको सत्याग्रह यानी कि सत्य के लिए आग्रह करना, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि सत्याग्रही कौन है, who is सत्याग्रही। तो गांधी जी के अनुसार सभी व्यक्ति सत्याग्रही नहीं हो सकते, लेकिन क्योंकि सत्याग्रही होने के लिए आ, मतलब कैरेक्टर की जो में जो कैपेबिलिटी है वो लानी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। एंड then next आता है यानी कि उसको झूठ नहीं बोलना आना चाहिए, उसको आ, हिंसा नहीं करनी आनी चाहिए, तभी वो सत्याग्रही हो सकता है। बात बात पर वो एग्रेसिव नहीं हो सकता। तो ये सत्याग्रह के गुण होने बहुत ज़्यादा जरूरी है। एंड then next है कि सत्याग्रह के साधन कैसे होते हैं। जब मीन्स ऑफ सत्याग्रह मतलब अब जब आप सत्याग्रह को फॉलो करोगे, एक सत्याग्रही किस किस साधन को यूज़ कर सकता है, जैसे अनशन, उपवास है ना, और धरना पर बैठ जाएगा, वो हड़ताल करेगा, सामाजिक बहिष्कार करेगा, कुछ चीज़ों को वो नहीं यूज़ करेगा। जैसे कि आप मूवमेंट में पढ़ते हो कि जो आ, मतलब अंग्रेज़ थे, ठीक है, उन्होंने मतलब जो भी एक्टिविटी की वहाँ पर जो भी मतलब उनके जो सामान थे उनको स्वदेशी जो था वो मूवमेंट में लाए और बहुत हद तक उस चीज़ का बहिष्कार किया जो उनके द्वारा इंडिया में चलाई जा रही थी, चाहे वो स्कूल हो, चाहे वो जॉब हो, चाहे वो खाने पीने की चीज़ें हों, ठीक है। तो मोस्टली क्या होता है कि सोशल बहिष्कार करना। अगर आगे बात करते हैं कि गांधी जी के राज्य संबंधी विचार, तो उसमें सत्ता का विकेंद्रीकरण, सत्ता का अतिसीमित शासनाधिकार और राज्य संप्रभुता का खंडन। तो सत्ता का विकेंद्रीकरण का मतलब होता है राज्य सत्ता को सीमित रखने के लिए गांधी जी ने सबसे महत्वपूर्ण सुझाव दिया कि उसकी जो अथॉरिटी होती है उसको डिस्ट्रीब्यूट कर, करना चाहिए। होते हैं ग्राम होते हैं, विलेज होते हैं, उस लेवल पर काम करती है, तो वो विकेंद्रीकरण होता है, सत्ता, अथॉरिटी, पावर वो डिस्ट्रीब्यूट हो जाती है। एंड the next point है कि राज्य की अति सीमित शासनाधिकार, तो राज्य द्वारा अपनी सत्ता का दुरुपयोग न किया जा सके, इसके लिए गांधी जी उनके शासनाधिकार का क्षेत्र अति सीमित करना चाहिए, यानी कि लिमिट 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 में होना चाहिए कि अगर आप आ, कहीं पर भी एम्प्लॉय हैं, आप गवर्नमेंट एम्प्लॉय है, आप पॉलिटिशियंस हैं, आपके पास अथॉरिटी है, पावर्स है, बट आप यूज़ यूज़ करोगे, आप ऐसे यूज़ करोगे ना कि मैं तो लीडर हूँ, मैं कुछ भी कर सकता हूँ, तो ऐसे में उनका यही पॉलिटिकल व्यूज़ आते हैं कि कहीं ना कहीं उनकी लिमिटेशन होनी चाहिए ताकि वो लिमिट में रह करके अपने पावर को यूज़ कर सके, मिसयूज़ ना कर सके। एंड the next point है कि राज्य संप्रभुता का खंडन, तो गांधी जी आदर्शवादी विचार को हीगल, ग्रीन आदि के अनुसार ही राज्य की जो सोवरेनिटी है, जो उसकी सर्वोच्चता है, उसमें बिलीव नहीं रखते थे और ये नहीं मानते थे कि इस आधार पर व्यक्ति को राज्य की हर आज्ञा को अपनी आज्ञा मानकर पालन करना चाहिए। सो इस डायरेक्शन से उनकी मान्यता थी कि राज्य व्यक्ति की श्रद्धा का पात्र तभी हो सकता है जबकि उसे कल्याण की चिंता करें, यानी कि अगर आप किसी भी स्टेट में रहते हो और आपको उसके कल्याण की चिंता है, आप टेंशन है कि वेलफेयर स्टेट को कैसे क्रिएट किया जा सकता है, तब जा कर के एक अच्छा सोवरेन स्टेट क्रिएट किया जा सकता है, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करेंगे गांधी जी का आदर्श राज्य। तो यहाँ पर यानी कि आइडल स्टेट कैसा होना चाहिए, भाई गांधी जी ने अपने व्यूज़ दिए कि आइडल स्टेट भाई ये ये सारे पॉइंट होने चाहिए, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, जैसे अहिंसात्मक राज्य। सो बेसिकली वहाँ पर हिंसात्मक यानी कि वॉलेंट एक्टिविटी नहीं होनी चाहिए। हम सब जानते हैं उनके विचारों के आधार पर वो किस तरीके का राज्य को क्रिएट करते हैं, ठीक है। सबके पॉइंट ऑफ व्यू अलग अलग हो सकते हैं, हो सकता है आपको गांधी पसंद ना हो, आप ये कहें कि हम नहीं पढ़ेंगे, बट भाई सिलेबस के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि अगर क्वेश्चन आएगा तो आप वहाँ पर एग्रेसिव होकर उस क्वेश्चन को नहीं छोड़ सकते, ठीक है। सबसे आसान क्वेश्चन यहाँ से निकल करके आते हैं। दूसरा पॉइंट है शासन का स्वरूप लोकतांत्रिक होगा, यानी कि जो सिस्टम है वो बेसिकली डेमोक्रेटिक हो, होगा। विकेंद्रीकृत शासन व्यवस्था, जैसे कि हम अभी बात कर चु-, कर चुके हैं कि जो पावर है उसको डिस्ट्रीब्यूट करना बहुत ही ज़्यादा जरूरी है, क्योंकि अगर सेंट्रलाइज होगी तो बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी, एक ही व्यक्ति कैसे उसको कवर कर सकता है, है ना। अ, फिर नेक्स्ट है आर्थिक विकेंद्रीकरण, फिर नेक्स्ट है नागरिक अधिकारों का प्रतिरूप और व्यक्तिगत संपत्ति का अस्तित्व, कि भाई प्राइवेट प्रॉपर्टी भी लोगों के पास होनी चाहिए और प्रत्येक व्यक्ति के लिए शारीरिक श्रम अनिवार्य है, यानी कि हर एक पर्टिकुलर जो पीपल है भारत में उसका अपना एक शारीरिक श्रम होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, वो डिपेंडेबल दूसरों के ऊपर नहीं होना चाहिए, ठीक है। इसके अलावा धर्मनिरपेक्ष राज्य, यानी कि राज्य में हर धर्म की अपनी एक अ, मतलब हर किसी भी एक पर्टिकुलर धर्म को स्पेशलिटी, स्पेशलिटी नहीं दी जाए, नहीं दी जाएगी, बल्कि सब धर्म को एक समान रखा जाएगा, ठीक है। और इसके अलावा वर्ण व्यवस्था, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य, शूद्र, अ, इनमें डिवाइड किया गया हो, है ना, सोसाइटी, इस आधार पर राज्य होना चाहिए। एंड then अस्पृश्यता मुक्त, यानी कि अनटचेबिलिटी नहीं होनी चाहिए, तो prohibited of untouchability. And then निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा, यानी कि जो प्राइमरी एजुकेशन, तो बेसिकली उसको बिल्कुल फ्री कर देना चाहिए, ताकि हर घर से व्यक्ति, अ, जो छोटे-छोटे बच्चे हैं कम से कम वो प्राइमरी एजुकेशन को अचीव कर सके, ठीक है। इसके अलावा गांधी जी राज्य में, गांधीवादी राज्य में आदर्श राज्य की शांति व्यवस्था, सो पीस ऑफ, अ, इन्वायरमेंट बहुत ज़्यादा जरूरी होता है किसी भी स्टेट के लिए। एंड, अ, अंतर्राष्ट्रीय सहयोग और विश्व शांति का समर्थक। तो ये सारे पॉइंट उन्होंने बताया कि आइडियल स्टेट कैसा होना चाहिए, तो ये पॉइंट के आधार पर उन्होंने इसको एक्सप्लेन किया है। I hope ये वीडियो लेक्चर आपको पसंद आएगा, लेकिन फिर भी अगर कोई डाउट है, कोई क्वेश्चन है तो comment, comment करके आप लोग बता सकते हैं। और बाकी इसकी जो पीडीएफ है वो हम अपने Telegram ग्रुप पर शेयर कर देंगे, जाकर के चेकआउट कर लेना, नीचे डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा, या फिर सीधे आप Telegram पर उसको ज्वाइन कर सकते हैं। Telegram पर जाइए, सर्च करिए SonamChauhan पॉलिटी, उससे आपको पूरा चैनल हमारा मिल जाएगा और जाकर के आप उसे सर्च करके ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि हर एक क्लास की जो पीडीएफ है वो आपको वहीं पर मिलती है। एंड then PDF में हिंदी और इंग्लिश दोनों में ही अवेलेबल है, तो दोनों स्टूडेंट की हम्म। तो वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक कर देना, शेयर कर देना, और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन को प्रेस करना ताकि हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ में नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।